सब्सक्राइब करें Technical Help Rasta चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, क्या आप भी ऐसा स्क्रीन लॉक रखना चाहते हैं जो कि कोई भी अनलॉक ना कर पाए? यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा स्क्रीन लॉक है। मैं यहाँ पर कुछ भी कर रहा हूँ लेकिन ये अनलॉक नहीं हो रहा है। देख सकते हैं आप, मैं कुछ भी यहाँ पर प्रेस कर रहा हूँ लेकिन ये अनलॉक नहीं हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लॉक पर भी मैं क्लिक कर रहा हूँ लेकिन ये अनलॉक नहीं हो रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं apps lock free version, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अनलॉक नहीं हो रहा है। ये ना तो ये फिंगरप्रिंट लॉक है और ना ही ये पैटर्न लॉक है। आप कुछ इस प्रकार से ऐप्स लॉक रखना चाहते हैं कि आप जैसे ही ये ओपन करें एप्लीकेशन, या तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो और या तो फिर एकदम ये ब्लैक हो जाए, या तो फिर इस प्रकार से ओपन हो और ये कुछ भी काम ना करे। इस प्रकार से या तो आप अपना एप्लीकेशन लॉक रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि आज मैं आपको ऐसे ही ऐप्स लॉक के बारे में और स्क्रीन लॉक के बारे में बताने वाला हूं कि आप कैसे इस प्रकार का स्क्रीन लॉक या ऐप लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों, और मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक का देखते रहिए। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशन का नाम बताने से पहले मैं आपको बता दूं, ये वीडियो आप पूरा देख लेना, नहीं तो फिर आप कमेंट में बोलोगे कि ये काम नहीं कर रहा है या फिर जो है ठीक नहीं, ये फेक वीडियो है। आप इस प्रकार से जो है आप कमेंट मारोगे। तो पहले आप, मैं बोलूँगा कि पूरा वीडियो देख लीजिए कैसे इसे सेटिंग करना है इस एप्लीकेशन को, नहीं तो आप लोग क्या करेंगे कि पहले फटाफट एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे और उसे ट्राई करेंगे। जब नहीं होगा तो आप बोलोगे कमेंट में कि ये वीडियो फेक है या फिर आप बोलोगे कि ये काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों चलिए, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जो है यहाँ पर के नोट ऐप लॉक सर्च करना है और फिर आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन है, आप इसे देख लीजिए। और ये एप्लीकेशन मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए, फिर उसके बाद इसे ओपन कर लीजिए। और आप जैसे ही इसे ओपन कर लेंगे फिर आपके सामने कुछ इस प्रकार से आएगा, तो आप इसे जो है स्लाइड कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखा रहा है किस प्रकार से आपको यूज करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटअप password, आपको इस पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आया है 2 3 4 5। यहाँ पर अब आपको ये जो भी सिलेक्ट करना हो आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। मतलब इसका क्या होगा, जैसे कि आप अगर 4 पे सिलेक्ट करते हैं तो आप जो है अगर 4 बार 4 बार जो है आप अपना वॉल्यूम की प्रेस करेंगे तो आपका जो है फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। अब इसमें भी आपको सेटिंग करना होता है कि आपका अप सिलेक्ट करना है, मतलब वॉल्यूम अप या वॉल्यूम डाउन। तो आप जो है सबसे पहले जो है आप सिलेक्ट कर लीजिए जो भी आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैं चलिए 4 सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको ये बोल रहा है कि आप जो है अपना वॉल्यूम जो है प्रेस कीजिए आप जो है लॉक के लिए। तो अब आपको ये सिलेक्ट करना है कि मतलब आप जो है वॉल्यूम अपना डाउन वाला से लॉक अनलॉक करना चाहते हैं या अप वॉल्यूम से। तो आपको जो भी डाउन अप सिलेक्ट करना हो वो आप कर लीजिए। तो यहाँ पर चलिए मैं अप वॉल्यूम सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं 4 बार अप वॉल्यूम सिलेक्ट करूँगा, प्रेस करूँगा। तो चलिए 1 2 3 4। अब आप देखे होंगे नीचे 1 2 3 4 चल रहा था। अब यहाँ पर आपसे बोल रहा है कि आप एक बार फिर से कंफर्म कीजिए। फिर यहाँ पर चलिए मैं फिर एक बार सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे नीचे चलेगा 1 2 3 4। तो यहाँ पर अब देख लीजिए आपके सामने एक ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर आप अपना कोई भी सिक्योरिटी कोड सिक्योरिटी सिलेक्ट कर सकते हैं, सिक्योरिटी क्वेश्चन। यहाँ पर देख लीजिए ये मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ क्वेश्चन, और फिर यहाँ पर मैं डाल देता हूँ क्रोम। फिर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसका आंसर जो है क्रोम रखा है। तो आप कोई भी क्वेश्चन सिलेक्ट कर सकते हैं और आप उसका आंसर अपने अनुसार से कुछ भी रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप यहीं रखें। अब जैसे ब्राउज़र के लिए मैंने क्वेश्चन सिलेक्ट किया, ज़रूरी नहीं है कि मैं क्रोम रखूं या कोई ब्राउज़र का ही नाम रखूं, ये ज़रूरी नहीं है। आप कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन आपको वो याद होना चाहिए, क्योंकि आपको कभी अगर password अपना रिकवरी करना हुआ तो आप क्या है ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और उसका आंसर आपको मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं सेटअप का नीचे ऑप्शन है, तो सेटअप पर मैं क्लिक करता हूँ। चलिए फिर दोस्तों आप जैसे ही सेटअप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे देखिए बोल रहा है एंटर your volume की। तो इस एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए आपको वॉल्यूम की प्रेस करना होगा। तो जो आपने लॉक सिलेक्ट किया था, अगर अप सिलेक्ट किया है तो अप वॉल्यूम और डाउन सिलेक्ट किया है तो डाउन वॉल्यूम की प्रेस कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मैंने अपना अप वॉल्यूम सिलेक्ट किया है, वो भी 4 बार। तो मैं यहाँ पर 4 बार अपना वॉल्यूम की सिलेक्ट प्रेस करता हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिए, जैसे ही मैंने 4 बार अप वॉल्यूम सिलेक्ट प्रेस किया तो यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने जो है ये सब एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको ये ऐप्स लॉक के लिए बता रहा है। तो आप कोई भी एप्लीकेशन लॉक कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो चलिए एग्जांपल के लिए मैं कोई भी एप्लीकेशन आपको दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए जैसे कि मैं अमेज़न को लॉक कर देता हूँ। तो यहाँ पर अब देखिए लॉक में जो है ब्लैक, ट्रांसपेरेंट और कस्टम। तो ब्लैक जब आप रखेंगे तो क्या होगा, जैसे आप अमेज़न एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपके सामने एकदम ब्लैक हो जाएगा। जैसे इसलिए मैं पहले आपको ब्लैक लॉक करके दिखा देता हूँ, आपको फिर समझ में आ जाएगा कैसे ये होता है। तो दोस्तों चलिए मैं ब्लैक लॉक कर चुका हूँ। तो अभी इसमें और भी सेटिंग है, आप स्क्रीन भी लॉक कर सकते हैं, उसके लिए भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ पर बैक चला जाता हूँ और अमेज़न ऐप को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अमेज़न एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्लैक हो गया है एकदम, ऊपर जो है टाइमिंग वगैरह दिख रहा है, अमेज़न का लोगो आया, लेकिन वो ब्लैक हो गया है, यानी ये लॉक है। अब दोस्तों अगर इसे हमें अनलॉक करना है तो 4 बार जो है वॉल्यूम की प्रेस करना होगा, जो हमने लॉक के समय प्रेस किया था। तो चलिए मैं 4 बार प्रेस कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जैसे ही 4 बार प्रेस किया, अमेज़न का एप्लीकेशन ओपन हो गया है। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ बाकी जो 2 एप्लीकेशन है उसका क्या है। तो मैं वापस अपने एप्लीकेशन में आता हूँ, के नोट ऐप लॉक में। यहाँ पर देख सकते हैं अब आपको एंटर करने के लिए जो है वहीं वॉल्यूम की प्रेस करना होगा। तो चलिए मैं प्रेस कर लेता हूँ। अब 4 बार जैसे ही मैंने वॉल्यूम के प्रेस किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट है। ट्रांसपेरेंट जो है इसका मैं आपको बता देता हूँ कैसे यूज किया जाता है। तो आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अब चलिए मैं बैक चला देता हूँ। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर फिर से अमेज़न एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ।
अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि ये अमेज़न का जो है एप्लीकेशन ओपन हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दिख रहा है हमारे सामने। तो लेकिन इसे आप कहीं भी स्लाइड करेंगे, आप देख सकते हैं मैं स्लाइड कर रहा हूँ और फिंगर का जो है आपको दिख रहा होगा, लेकिन ये स्लाइड नहीं हो रहा है, मतलब कुछ भी ये काम टच नहीं काम करेगा इस पर, यानी कि ये लॉक है। ट्रांसपेरेंट लॉक यानी कि जो वो एप्लीकेशन खैर ओपन तो हो जाएगा, जो ओपन होने के बाद उसका होम स्क्रीन रहेगा वहीं वो आपको दिखेगा, बाकी आप उसमें कुछ कर नहीं पाएंगे। आप क्लिक करें या कुछ भी करें, आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये हो गया ट्रांसपेरेंट लॉक। तो चलिए इसे मैं अनलॉक कर देता हूँ। चार बार मैं वॉल्यूम प्रेस किया तो यहाँ पर देखते हैं अब ये अनलॉक हो चुका है। अब मैं इसे स्लाइड करता हूँ, स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब ये स्क्रॉल भी हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया ट्रांसपेरेंट लॉक। अब चलिए मैं आपको बैक चलता हूँ और आपको फिर एप्लीकेशन में चल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर फिर से मैं चार बार वॉल्यूम की प्रेस किया और यहाँ पर अब आप देख रहे होंगे कस्टम का ऑप्शन है। अब ये जो है कस्टम क्या होता है मैं आपको बता दूं। तो अब ये कस्टम जो है इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे ये परमिशंस लेगा आपके स्टोरेज का। तो दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही कस्टम पर सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने आपका गैलरी ओपन हो जाएगा और जो है वहाँ पर आपसे इमेज सिलेक्ट करने को पूछा जाएगा। तो आप जो इमेज सिलेक्ट कर देंगे वो आपका जो है लॉक होने पर वो इमेज शो होने लगेगा। तो आप जो है वहाँ पर कुछ भी नहीं, केवल इमेज ही शो होगा। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इसके फीचर्स के बारे में। अब यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर 3 लाइन्स है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको password ये चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। password पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर चेंज के पैटर्न, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चेंज भी कर सकते हैं 2 3 4 5 जो भी आपको रखना हो वो आप चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं 3 4 जो भी आपको करना हो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटअप वर्चुअल के, आप इस पर भी क्लिक करके डिसेबल लेफ़्ट राइट आप ये कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्योरिटी का जो है वो आप भी चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको सिक्योरिटी चेंज करना हो वो आप भी चेंज यहाँ पर कर सकते हैं सिक्योरिटी क्वेश्चन। फिर चलिए यहाँ पर मैं बैक चलता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर और भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जैसे कि सेटिंग्स। सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर, तो मैं एडमिनिस्ट्रेटर पर नहीं क्लिक करने वाला हूँ। अब जैसे डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर ये जो है एक परमिशंस है, अगर आप इसे एडमिनिस्ट्रेटर का परमिशन दे देते हैं तो ये क्या होगा, एप्लीकेशन आप अनइंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। फिर आपको सेटिंग में जाकर एडमिनिस्ट्रेटर परमिशन जो है ऑफ करना पड़ेगा, तभी आप इसे अनइंस्टॉल कर पाएंगे। तो फ़िलहाल मैं इसे नहीं देने वाला हूँ। और फिर दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन लॉक, तो अब आप इसे देख लीजिए। यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर स्क्रीन लॉक स्टाइल यहाँ पर दिख जाएगा, ट्रांसपेरेंट, ब्लॉक, कस्टम, जैसा कि आपको वहाँ पर आपको दिख रहा था। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए, सेम वही प्रोसेस है। और फिर यहाँ पर स्क्रीन लॉक इसे आप ऑन कर दीजिए। फिर यहाँ पर जो है मेथड जो है 1 2, ये जो है 182 1 पर अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मल्टीपल लॉक स्क्रीन। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको येस करना है। येस करने के बाद जो है यहाँ पर मेरा क्या है, स्क्रीन लॉक पे पैटर्न लॉक लगा हुआ है, इसके लिए ये हमसे पैटर्न लॉक पूछ रहा है। मैं चलिए अपना पैटर्न लॉक दे देता हूँ। यहाँ से अब आपको ये अनलॉक करने को बोल रहा है आपका पैटर्न, तो आप इसे अनलॉक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस हिसाब से देखिए नो thanks मैं करता हूँ। फिर उसके बाद जो है पैटर्न को फिर एंटर करता हूँ कंटिन्यू, फिर मैं इसे पैटर्न दे के कंफर्म कर देता हूँ। तो अब देखिए ये हमारा स्क्रीन लॉक ऑन हो चुका है। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ बैक चल के अब ये वर्क कैसे करता है। दोस्तों इस पर जो है हमारा पैटर्न लॉक भी लगा हुआ है, तो इस पर हमारा सबसे पहले पैटर्न लॉक मांगेगा। तो चलिए मैं अपना डिवाइस को लॉक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पैटर्न लॉक जो है हमसे पूछ रहा है, तो मैं इसे पैटर्न लॉक ओपन करता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लॉक लगा हुआ है, ये कुछ भी नहीं वर्क करेगा, नहीं खुलेगा, कुछ भी आप इसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से, और यहाँ पर आप देखेंगे तो ops app lock free version, यहाँ पर यानी ये ऐप्स जो है लॉक है। मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा फिंगर का निशान जो है, तो ये जो है लॉक है दोस्तों, तो आप इसे जो है नहीं अनलॉक कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली जो है आपको अपना वॉल्यूम की प्रेस करना है। तो चलिए मैं प्रेस कर लेता हूँ।
चार बार मैं जैसे ही वॉल्यूम की प्रेस किया तो ये देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने फ़ोन को लॉक कर सकते हैं और ये फ़ोन जो है आपका कोई भी अनलॉक नहीं कर पाएगा। और आप किसी के सामने भी अनलॉक करेंगे तो वो आपके अनलॉक नहीं जान पाएगा कि आप कैसे इसे अनलॉक कर रहे हैं, क्योंकि वो आपको देख रहा है कि आप वॉल्यूम की प्रेस कर रहे हो, लेकिन उसको ये नहीं मालूम कि आप एक बार प्रेस कर रहे हो, दो बार प्रेस कर रहे हो, तीन बार प्रेस कर रहे हो, उसको ये नहीं मालूम है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।